Welcome again to EduCart classes. So last video के अंदर अपन ने पढ़ा था Exercise 4.1 एंड 4.2 के जो भी क्वेश्चंस थे वो सारे अपन ने सॉल्व किए थे। अगर आपने वो वीडियो जाके नहीं देखी अभी तो आप जाके देख सकते हो। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं नेचर ऑफ रूट्स के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है नेचर ऑफ रूट्स, ठीक है। ये वाला टॉपिक अपन पढ़ने वाले हैं आज के इस वीडियो के अंदर। तो इसको अपन पढ़ेंगे। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि जो भी Quadratic equation होती है उसकी जनरल फॉर्म होती है x square plus b x plus c is equal to zero, ठीक है। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया है, तो ये है जनरल फॉर्म। एंड इसमें अपने पास में Quadratic formula होता है x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c divided by two a, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता है x का वैल्यू फाइंड आउट करने का कोई भी Quadratic equation के लिए। तो अपन जैसे ये Quadratic equation की जनरल फॉर्म है a x square plus b x plus c is equal to zero. इस Quadratic equation से अपन कोई भी Quadratic equation को कंपेयर करके या इस जनरल फॉर्म से किसी भी Quadratic equation को कंपेयर करके अपन ए, बी और सी का जो वैल्यू है वो कंपेयर करके फाइंड आउट करके इस फॉर्मूला के अंदर अगर अपन पुट करते हैं तो अपने पास में एक्स का जो वैल्यू है वो फाइंड आउट हो जाता है। आगे मैं इसके क्वेश्चंस भी सोल्व करके आपको बताऊंगा कि कैसे अपने को कंपेयर करके वैल्यूज़ फाइंड आउट करनी है एंड कैसे इस फॉर्मूला के अंदर अपने को पुट करके सोल्व करना है, ठीक है। तो अभी आते हैं कि ठीक है ये तो होता है, बट नेचर ऑफ रूट क्या होता है। अब नेचर ऑफ रूट के अंदर आता है कि कोई भी जो Quadratic equation है उस इक्वेशन के रूट्स किस तरह के हैं, मतलब फाइंड आउट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, रूट्स कैसा है, इक्वल है, नेगेटिव है, पॉजिटिव है, कैसे किस आ, क्या रूट है, तो वो सारी चीज़ें अपन यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे देखो रूट में जो है यहाँ पे है b square minus four a c, okay. अगर b square minus four a c का जो वैल्यू है, अपन बी सबसे पहले जब भी Quadratic formula से किसी इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले अपन b square minus four a c का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे और देखेंगे कि b square minus four a c का जो वैल्यू है वो इक्वल टू ज़ीरो आ रहा है, ग्रेटर देन ज़ीरो आ रहा है या लेस देन ज़ीरो आ रहा है। इफ़ मान लो b square minus four a c का जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन ज़ीरो आ रहा हो, ठीक है, मतलब ज़ीरो से बड़ा, मतलब पॉजिटिव वैल्यू अगर आ रही है तो उसमें जो है अपने को दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स मिलेंगे, ठीक है। दो डिस्टिंक्ट रियल रूट का मतलब हुआ कि दो रूट्स होंगे जो अलग अलग होंगे, ठीक है, और जो अपन फाइंड आउट कर सकते हैं। तो, तो इसमें लिखेंगे अपन टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स, ठीक है, अपन फाइंड आउट कर सकते हैं बट डिफरेंट होंगे, सेम नहीं होंगे। फिर आते हैं अपन, अगर मान लो b square minus four a c का जो वैल्यू है वो अगर इक्वल टू ज़ीरो हो तो उस केस के अंदर जो दोनों जो रूट्स हैं ना वो बराबर होंगे, ठीक है, दोनों रूट्स बराबर होंगे अगर b square minus four a c का वैल्यू ज़ीरो होता है तो। और उस केस के अंदर अपन डायरेक्ट जो वैल्यू है वो अपन फाइंड आउट कर सकते हैं x is equal to minus b upon two a, ठीक है। डायरेक्ट अपन बी और ए का वैल्यू पुट करके minus b upon two a के फॉर्मूला के अंदर डायरेक्ट अपन एक्स का वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो उस केस के अंदर दोनों ही जो जीरोज़ हैं वो बराबर आते हैं अगर b square minus four a c का जो वैल्यू है वो ज़ीरो होता है तो। फिर आते हैं सबसे बाद में लास्ट में b square minus four a c less than zero. यहाँ पे b square minus four a c का जो वैल्यू है वो नेगेटिव है, वो तो यहाँ पे नेगेटिव है, तो ये ये जो रूट में था वहाँ पे फॉर्मूला के अंदर b square minus four a c, तो इसका मतलब क्या हुआ, रूट के अंदर जो वैल्यू है वो नेगेटिव आ गया, ठीक है। अब नेगेटिव वैल्यू आया तो इसका मतलब क्या हुआ कि अपन जब वैल्यूज़ रूट के अंदर रहती हैं नेगेटिव के अंदर, तो अपन उसके रूट जो है वो फाइंड, रियल रूट्स जो है वो फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है नो रियल रूट्स आएगा यहाँ पे, ठीक है, इसके रियल रूट्स जो है वो एग्जिस्ट नहीं करेंगे, ठीक है, for the given quadratic equation in this case, okay. तो ये चीज़ें अपने को ध्यान रखनी है। सबसे पहले सबसे पहले है कि b square minus four a c is greater than zero होता है तो उसके रियल रूट एग्जिस्ट करते हैं और टू डिस्टिंक्ट रियल रूट होते हैं, ठीक है, रियल रूट। फिर अगर आता है b square minus four a c is equal to zero, तो यहाँ पर होता है रियल एंड इक्वल रूट्स, ठीक है। और अगर b square minus four a c का जो वैल्यू है वो अगर लेस देन ज़ीरो आता है तो यहाँ पर आता है नो रियल रूट, ठीक है, नो रियल रूट, ठीक है। इमेजिनरी रूट अपन इसके फाइंड आउट कर सकते हैं जो कि अभी अपने सिलेबस में नहीं है, बट हाँ इसको अपन लिखेंगे नो रियल रूट, ठीक है। तो ये हो गई तीनों कंडीशंस यहाँ पे भी लिखी हुई हैं, two distinct real roots if b square minus four a c is greater than zero, two equal real roots if b square minus four a c is equal to zero, no real roots if b square minus four a c is less than zero. तो ये आ गए अपने पास में तीनों चीज़ें, तीनों नेचर ऑफ रूट्स। तो तीन नेचर ऑफ रूट्स होते हैं जिसमें मैंने तीनों आपको बता दिए हैं। अगर इनमें से कोई डाउट हो तो प्लीज़ आप मुझे पूछ सकते हो। नाउ अपन एक एग्जाम्पल सोल्व करेंगे। अब देखो यहाँ पे आता है, यहाँ लिखा है find the discriminant of the quadratic equation two x square minus four x plus three is equal to zero and hence find the nature of roots. तो अपने को इसके अंदर डिस्क्रिमिनेंट भी फाइंड आउट करना है, ठीक है, डिस्क्रिमिनेंट, और इसके अंदर अपने को फाइंड आउट करना है नेचर ऑफ रूट्स। तो डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है, डिस्क्रिमिनेंट का अपन डिनोट करते हैं डी से, और इसका फॉर्मूला होता है b square minus four a c. और डिस्क्रिमिनेंट अपन फाइंड आउट करते हैं कोई भी Quadratic equation का नेचर जानने के लिए, ठीक है। तो ये डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला आपको याद रखना है, कई बार आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि डिस्क्रिमिनेंट फाइंड आउट करो, तो इसका फॉर्मूला था b square minus four a c, ठीक है। तो यहाँ पर अपने को इक्वेशन दे रखी है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपको बताऊँगा भी सही कि आपको नेचर ऑफ रूट जो है वो कैसे फाइंड आउट करना है, इक्वेशन में आपको ए बी और सी की जो वैल्यूज़ है वो कंपेयर करके कैसे फाइंड आउट करनी है, तो वो सारी चीज़ें भी बता दूँगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को अपन सोल्व करते हैं। यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट और नेचर ऑफ रूट दोनों फाइंड आउट करते हैं। ओके, सो ये आ गया अपना। तो इक्वेशन अपने को दे रखी है two x square minus four x plus three is equal to zero, और अपने को पता है कि जनरल फॉर्म होती है a x square plus b x plus c is equal to zero. ये जनरल फॉर्म होती है किसी भी Quadratic equation को। अब देखो यहाँ पर एक्स स्क्वायर के साथ में क्या है ए, और यहाँ पर क्या है एक्स स्क्वायर के साथ में two, it means a is equal to हो गया टू, ठीक है। अब यहाँ पर है एक्स के साथ में बी, ठीक है, और यहाँ पर एक्स के साथ में माइनस फोर, साइन को भी मेंशन करना है, ठीक है, माइनस फोर, तो यहाँ पर बी इज इक्वल टू हो जाएगा माइनस फोर। फिर c, c, c is equal to, c equal to मतलब कांस्टेंट नंबर, तो कांस्टेंट नंबर यहाँ पे थ्री है, तो कांस्टेंट नंबर हो जाएगा सी थ्री, ओके। तो ए का वैल्यू टू, बी का वैल्यू माइनस फोर, सी का वैल्यू प्लस थ्री। अब अपन फाइंड आउट करते हैं यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट। तो डिस्क्रिमिनेंट का formula d is equal to b square minus four a c is equal to b square means minus four का square minus four a c means minus four multiply a, a का वैल्यू टू इंटू सी का वैल्यू थ्री, ठीक है। तो माइनस फोर का स्क्वायर हो जाएगा sixteen, minus four into two eight, eight into three twenty four, so minus twenty four is equal to ये हो गया अपने पास में माइनस एट। अब देखो डी का जो वैल्यू है डिस्क्रिमिनेंट तो आ गया अपने पास में माइनस एट, ठीक है। यहाँ तक ये हो गया अपना फर्स्ट पार्ट इसका, इस क्वेश्चन का। अब अपने को निकालना है नेचर ऑफ रूट, तो यहाँ पे लिखेंगे नेचर ऑफ रूट। तो नेचर ऑफ रूट के अंदर क्या लिखेंगे अपन, नेचर ऑफ रूट के अंदर लिखेंगे अपन d is equal to b square minus four a c is less than zero, is less than zero, therefore there is no real root. Okay, so this is the answer for this question. तो कुछ इस तरह से अपने को इसके, अ, डिस्क्रिमिनेंट फाइंड आउट करना है और अपने को nature of root find out करना है। अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सो अभी है ये एग्जाम्पल, ठीक है। इस एग्जाम्पल को मैं, अ, अलग से समझाऊंगा क्योंकि थोड़ा इंपॉर्टेंट है एग्जाम्पल, इसमें काफ़ी लोगों को डाउट्स वगैरह आते हैं, तो इसका जो मैं एक अलग से प्रॉपर वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अभी अपन नेक्स्ट फॉरवर्ड करते हैं। ओके, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि इसका जो सोल्यूशन है मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा एंड अच्छे एकदम ईजी है मैं आपको इसको समझाऊंगा मैं। तो यहाँ पर है, इसमें find the discriminant of the equation three x square minus two x plus one by three is equal to zero and hence find the nature of roots, find them if they real. Okay, okay, तो इसमें अपने को इस इक्वेशन का डिस्क्रिमिनेंट फाइंड आउट करना है एंड उसके बाद में nature of root find out करना है। अगर नेचर ऑफ रूट के अंदर ये आता है कि अगर इसके अपन रूट्स जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है, तो फिर अपने को फाइंड आउट भी करने हैं नेचर ऑफ रूट्स, ठीक है। तो nature of roots find out कर लेंगे अपन फॉर्मूला से, जो कि फॉर्मूला होता है x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c divided by two a, ठीक है। इसको अपन बोलते हैं Quadratic formula, ठीक है ना, क्वाड्रेटिक फार्मूला के नाम से इसको जानते हैं इस फॉर्मूला को अपन। सो नाउ नेक्स्ट, तो ये वाला जो क्वेश्चन है आप खुद से कर लेना, ट्राई करना, खुद से आप करोगे तो आपको और अच्छे समझ में आएगा। एंड मैथ ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे आपको खुद से जो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस आप करोगे आपको उतना ज़्यादा समझ में आएगा।
अब आते हैं Exercise 4.3 पे, ठीक है। Exercise 4.3 के अंदर अपन ने अपने को फाइंड आउट करना है find the nature of roots of the following quadratic equation if real root exist and find them. तो इस Quadratic equation के अपने को सबसे पहले nature of root find out करना है एंड नेचर ऑफ रूट अगर, अ, में अगर आता है कि इसके अपन फाइंड आउट कर सकते हैं तो वो रूट भी फाइंड आउट करते हैं, अगर एग्जिस्ट करते हैं तो फाइंड आउट करना है। तो ये वाला मुझे लगता है कि आप कर लोगे, ठीक है। फिर है find the value of second question करते हैं, ये वाला फर्स्ट वाला क्वेश्चन आप कर लोगे, ठीक है। सेकंड वाला करते हैं अपन, find the value of k for each of the following quadratic equation so they have two equal roots. अब ये Quadratic equation है अपने पास में, इस Quadratic equation के अंदर अपने को के का वैल्यू फाइंड आउट करना है और बोला ये गया है कि इस Quadratic equation के जो रूट्स है वो इक्वल है। रूट्स इक्वल है इसका मतलब क्या हुआ कि b square minus four a c का जो वैल्यू है वो इक्वल टू ज़ीरो आएगा, ठीक है। तो अभी अपन यहाँ पर क्या करेंगे, इस Quadratic equation के अंदर अपन फाइंड आउट करेंगे, कंपेयर करेंगे इसको a x, a x square plus b x plus c is equal to zero से, तो ए का जो वैल्यू है वो आ जाएगा अपने पास में टू, ठीक है। बी का जो वैल्यू है वो आ जाएगा के, ठीक है। सी का जो वैल्यू है वो आ जाएगा प्लस थ्री। तो ये ए बी और सी का जो वैल्यू है वो अपन b square minus four a c equal to zero के अंदर पुट कर देंगे। तो चलिए पुट करके देख लेते हैं। तो b square means k square, ठीक है, minus four into a means two into c का value three is equal to zero. तो ये हो जाएगा k square minus four into two eight और एट इंटू थ्री ट्वेंटी फोर, तो ये minus twenty four is equal to zero. So k square is equal to हो जाएगा twenty four, okay. So k square is equal to twenty four, तो के का स्क्वायर हटा देंगे तो इधर आ जाएगा k is equal to plus minus under root twenty four and twenty four को लिख सकते हैं अपन k is equal to plus minus, यहाँ से देखो ट्वेंटी फोर को लिख सकते हैं फोर इंटू सिक्स, तो फोर का इसको स्क्वायर रूट हो जाएगा टू, तो ये हो जाएगा टू अंडर रूट सिक्स, तो इसका वैल्यू हो जाएगा k is equal to plus minus under root six. ये चीज़ अपने को ध्यान रखनी है, जब भी अपन स्क्वायर हटा रहे हैं तो दूसरी साइड में अंडर रूट लग के प्लस माइनस का साइन लगता है आगे पे। तो इसके दो वैल्यू जाएँगे के के, एक हो जाएगा k is equal to plus minus two under root six, ठीक है, मतलब प्लस में और माइनस में, तो ये आ गया इसका आंसर, ठीक है। तो इस तरह से आपको सेकंड वाला पार्ट जो है वो खुद से सोल्व कर लेना है। इसमें मैं एक हिंट आपको दे देता हूँ। यहाँ पे देखो पहले अपने को Quadratic equation को इस जो ये जो इक्वेशन है इसको पहले ब्रैकेट को ओपन करना पड़ेगा एंड ब्रैकेट को ओपन करने के बाद में इसको सोल्व करना है, ठीक है। पहले ब्रैकेट सोल्व करना है एंड आफ्टर दैट इसको इक्वेशन को सोल्व करना है, मतलब के का वैल्यू फाइंड आउट करना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, it is possible to design a rectangular mango grove whose length is twice its breadth and the area is 1800 metre square, if so find its length and breadth. यहाँ पे लिखा है कि क्या ये पॉसिबल है एक रेक्टेंगुलर मैंगो ग्रोव वूज, मतलब एक मैंगो का कोई वो गार्डन वगैरह कुछ है, ठीक है, तो उसका जो लेंथ है ना वो ब्रेथ का ट्वाइस है। तो यहाँ पे लिखा है whose length is twice its breadth and the area is 1800 metre square, if so find its length and breadth. तो यहाँ पर क्या है, अपने को पता है कि कोई भी जो, अ, ट्राइंग रेक्टेंगुलर होता है उसका एरिया का फॉर्मूला होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, ठीक है। और इसकी जो लेंथ है वो ब्रेथ की डबल है, तो अपन यहाँ पर मान लेते हैं कि इसकी जो ब्रेथ है वो है एक्स, ठीक है। तो लेंथ कितनी हो जाएगी टू एक्स, ओके। और एरिया अपने को दे रखा है एट हंड्रेड मीटर स्क्वायर, तो इसको अपन लिख सकते हैं x multiply two x is equal to eight hundred metre square. तो ये हो जाएगा एक्स इंटू टू एक्स हो जाएगा two x square, so two x square is equal to eight hundred metre square. तो टू को तो डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पर आ गया x square is equal to four hundred, ठीक है। सो अब इस इसको इक्वेशन बना लेंगे अपन, तो फोर हंड्रेड को इधर लगा देंगे तो x square minus four hundred is equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पर ये पूछा भी है कि इट इज़ पॉसिबल, तो इट इज़ पॉसिबल का मतलब क्या है कि ये पॉसिबल है क्या इक्वेशन, क्योंकि इक्वेशन बनेगी तभी रूट्स निकाल पाएंगे अपन, ठीक है। तो इसको करने के लिए अपने को nature of root find out करना पड़ेगा। नेचर ऑफ रूट अगर great b square minus four a c का वैल्यू जो है वो अगर ग्रेटर देन जीरो आता है तो इसका मतलब वहाँ पे अपन रूट्स फाइंड आउट कर सकते हैं। और इसके जो नेचर ऑफ रूट में है b square minus four a c का जो वैल्यू है वो जीरो के बराबर आएगा, ओके। आप फाइंड आउट करना इसको, वैल्यू जीरो आएगा एंड इसके जो है अपने पास में एक्स का जो वैल्यू है वो हो जाएगा ट्वेंटी, और ये जो होगा स्क्वायर होगा, ठीक है, स्क्वायर, ओके। तो ये रेक्टेंगुलर नहीं स्क्वायर होगा, ठीक है। तो अपने को इसके फाइंड लेंथ एंड ब्रेथ जो है वो फाइंड आउट कर लेनी है। सॉरी स्क्वायर नहीं, रेक्टेंगल ही होगा, बट अपने पास में एक्स का जो वैल्यू है वो ट्वेंटी आ जाएगा और लेंथ जो है वो फोर्टी जाएगी, ठीक है। So I hope you understood the solution, okay. तो ये चीज़, तो आपको नेचर ऑफ रूट निकाल के, नेचर ऑफ रूट अगर ग्रेटर देन ज़ीरो या इक्वल टू ज़ीरो आता है तो आप इसके रूट्स भी आपको फाइंड आउट करना है, मतलब एक्स का वैल्यू भी आपको फाइंड आउट करना है। अब इसके बाद में नेक्स्ट है फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन है is the following situations possible, if so determine their present age. क्या ये जो सिचुएशंस हैं ये पॉसिबल है? अगर पॉसिबल है तो उनकी प्रेजेंट एज फाइंड आउट करो। तो यहाँ पर लिखा है the sum of ages of two friends is twenty year. दो फ्रेंड है उनकी एजेस का जो सम है वो ट्वेंटी ईयर है। अगर मान लो एक फ्रेंड की जो एज है मैं एक्स मान लेता हूँ, तो जो दूसरे की एज जो है वो हो जाएगी ट्वेंटी माइनस एक्स, क्योंकि दोनों का सम ट्वेंटी है तो एक की अगर एक्स मान ली तो दूसरे में से एक्स को माइनस कर देंगे तो दूसरे की एज आ जाएगी, ठीक है। फिर उसको हम लिखा है four year ago the product of their ages in year was forty eight, और चार साल पहले उन दोनों की एजेस का जो प्रोडक्ट है वो फोर्टी एट था। तो इसकी जो एज है चार साल पहले वो कितनी हो जाएगी एक्स माइनस फोर, और इसकी हो जाएगी सिक्सटीन माइनस एक्स, मतलब ट्वेंटी में से फोर माइनस हो जाएगा तो सिक्सटीन माइनस और एक्स, तो ये हो जाएगा x minus four multiply sixteen minus x.
ओके, तो इक्वल टू फोर्टी कर देंगे। फिर अपन इस इक्वेशन को ओपन करेंगे तो ये जगह sixteen x, x multiply minus x minus x square and minus four multiply sixteen तो minus sixty four and minus four multiply minus x तो plus four x is equal to forty eight. अब ये इधर में देखो माइनस का एक्स स्क्वायर है ना, तो अपन क्या करते हैं इन सभी को उधर भेज देते हैं, तो इन सभी को उधर भेजेंगे तो एक्स स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा, सिक्सटीन एक्स और फोर एक्स हो जाएगा plus twenty minus twenty x हो जाएगा, उधर साइड चेंज करेंगे तो इधर प्लस का था उधर में जाएगा माइनस ट्वेंटी एक्स, माइनस का सिक्सटी फोर उधर प्लस का हो जाएगा तो प्लस का सिक्सटी फोर हो जाएगा and plus forty eight and equal to में ज़ीरो। तो ये हो जाएगा x square minus twenty x, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो twelve and one carry and one hundred twelve and plus का साइन इज इक्वल टू ज़ीरो। तो ये हो गई अपनी Quadratic equation. अब इस Quadratic equation को आपको सोल्व करना है एंड देखना है कि क्या इसके जो नेचर ऑफ रूट हैं वो एग्जिस्ट करता है, मतलब रूट जो है वो एग्जिस्ट करते हैं या नहीं करते हैं, या फिर, फिर उसके बाद में अपने को अगर एग्जिस्ट करते हैं तो उन दोनों की एजेस जो है वो फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो जाएगा आपसे, अगर कहीं पे कोई कन्फ्यूजन डाउट आता है तो आप प्लीज़ मुझे पूछिएगा। उसके बाद में लास्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर, फाइव नंबर क्वेश्चन है, is it possible to design a rectangular park of perimeter eighty metre and area four hundred metre square, if so find its length and breadth. क्या एक रेक्टेंगुलर का पेरीमीटर पॉसिबल है eighty metre and area four hundred metre square, अगर पॉसिबल है तो प्लीज़ उसका लेंथ ऑफ ब्रेथ निकालिए। तो ये चीज़ें हैं। तो अपने को पता है कि कोई भी जो, अ, रेक्टेंगल होता है उसका पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है two into length plus breadth, ठीक है। और अपने को वो दे रखा है एट्टी मीटर, तो ये लिख लिया अपन ने एट्टी मीटर, ओके। तो टू तो जाके डिवाइड हो जाएगा तो अपने पास आ जाएगा length plus breadth is equal to eighty हो जाएगा, ओके। तो अभी अपन फाइंड आउट कर लेंगे ब्रेथ यहाँ पे, तो सॉरी लेंथ फाइंड आउट कर लेते हैं। तो लेंथ इज इक्वल टू हो जाएगा एट्टी माइनस ब्रेथ हो जाएगा, सॉरी फोर्टी, फोर्टी, फोर्टी टू उधर डिवाइड होगा तो फोर्टी हो जाएगा ये, ओके। तो ये हो जाएगा लेंथ हो जाएगा फोर्टी माइनस बी, ओके। अब सपोज मान लो कि ब्रेथ इस क्वेश्चन के अंदर अपन मान लेते हैं, ब्रेथ अपन मान लेते हैं एक्स, तो लेंथ कितना हो जाएगा, लेंथ हो जाएगा फोर्टी माइनस एक्स, यस और नो। तो लेंथ आ गया फोर्टी माइनस एक्स। अब एरिया का जो फॉर्मूला होता है वो होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, तो ये हो जाएगा x multiply forty minus x is equal to four hundred metre square, तो ये इक्वल टू फोर हंड्रेड लिख दिया अपन ने। अब ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो ये हो जाएगा forty x minus x square is equal to four hundred. अब इन दोनों को उधर साइड भेज देंगे तो ये हो जाएगा equation x square minus forty x plus four hundred is equal to zero. तो ये आ गई अपनी Quadratic equation. अब ये Quadratic equation है, इसके nature of roots find out करना है पहले, और अगर नेचर ऑफ रूट के अंदर अगर रूट्स एग्जिस्ट करते हैं तो इसकी लेंथ ऑफ ब्रेथ निकाल लेंगे, ठीक है। सो होप सो आपका जो डाउट्स है वो यहाँ तक क्लियर हुए होंगे। और अगर कोई भी डाउट्स आपको हो इस एक्सरसाइज में से या किसी भी एक्सरसाइज में से कोई भी डाउट अगर आपको हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। एंड ऑल्सो अगर आप कोई क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं, मुझसे बात करना चाहते हैं, तो double nine eight two four three five double zero one, ये मेरा नंबर है, आप मुझे इस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं at the rate Mahendra slash zero one. Okay, तो यहाँ पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हो या व्हाट्सअप पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हो। Okay students, all the best, bye bye, take care, thank you so much.